नमस्कार मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश से नौवीं और ग्यारहवीं का टाइम टेबल जारी हो चुका है आज। तो चलिए हम आपको पूरी दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आज 9 फरवरी को ही आज ये अनाउंसमेंट हुआ है। तो हम चलिए आपको पूरी खबर दिखाते हैं और आप अच्छे से तैयारी करें। आपके भी टाइम टेबल जारी हो गए हैं तो उसी हिसाब से अपनी तैयारी करते रहें। चलिए पूरी खबर आपको हम दिखाते हैं। शिक्षक सत्र एक विषय है सत्र इक्कीस बाईस की कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा की समय सारणी जारी करने विषयक। शैक्षणिक सत्र इक्कीस बाईस की कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा की समय सारणी संलग्न कर उपलब्ध कराई जा रही है। समय सारणी अनुसार कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा प्रातः साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह बजे तक पत्र के साथ संलग्न समय सारणी के अनुसार आयोजित की जाएगी। राज्य स्तर से कक्षा नौवीं एवं ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा हेतु मध्यम बार उपलब्ध कराए जाने वाले प्रश्न पत्रों की सूची संलग्न है। प्रश्न पत्र मध्य प्रदेश राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा परिषद भोपाल द्वारा जिला शिक्षा अधिकारी के माध्यम से उपलब्ध कराए जाएंगे। अब चलिए हम आपको सीधा सीधा दिखा देते हैं टाइम टेबल जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल वार्षिक परीक्षा कार्यक्रम परीक्षा वर्ष 2022 कक्षा नौवीं, आपका समय रहेगा साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह बजे तक। यहाँ पे देख लेंगे अच्छे से, इसको स्क्रीनशॉट लेके या लिख लेंगे अच्छे से। आपका बुधवार को पेपर है, 16 मार्च को पहला पेपर रहेगा आपका गणित का, 21 मार्च को आपका पेपर रहेगा सोमवार को अंग्रेजी का, उसके बाद 23 मार्च को आपका पेपर रहेगा उर्दू का, उसके बाद 24 मार्च को हिंदी और 30 मार्च को आपका रहेगा विज्ञान। उसके बाद फिर 1 अप्रैल को है आपका मराठी या फिर पेंटिंग केवल मूक और बधिर छात्रों के लिए, और दृष्टिहीन के लिए संगीत का होगा। और 4 अप्रैल को आपको सोमवार को पेपर होगा सामाजिक विज्ञान का, और 6 अप्रैल को आपका पेपर होगा एन एस क्यू एफ का, और लास्ट में आपका पेपर है 12 अप्रैल को संस्कृत का। इसको अच्छे से नोट कर लें। आपका पेपर 16 को गणित है, 21 को अंग्रेजी है, 23 को उर्दू है, 24 को हिंदी है, 30 को विज्ञान है, 1 को मराठी है, 4 अप्रैल को सामाजिक विज्ञान है और 12 अप्रैल को आपको लास्ट पेपर संस्कृत है। यानी 16 मार्च से शुरू होंगे तो 12 अप्रैल तक आपके पेपर चलेंगे। ये आप देख सकते हैं निर्देश क्या क्या दिया हुआ है, इनको अच्छे जरूर पढ़ लें। परीक्षा केंद्र पर समस्त परीक्षार्थियों को परीक्षा कक्ष में प्रातः 8 बजे से उपस्थित होना अनिवार्य होगा।
परीक्षा कक्ष में प्रातः आठ पंद्रह बजे के बाद किसी भी छात्र को प्रवेश नहीं दिया जाएगा, यानी साढ़े आठ से आपके एग्जाम होंगे, आपको आठ पंद्रह के पहले पहले वहाँ पे पहुँच जाना है। परीक्षा केंद्र पर सभी परीक्षार्थियों को अपने नाक मुंह को मास्क या नकाब या कपड़े से ढककर रखना है एवं फिजिकल डिस्टेंस नियमों का पालन सुनिश्चित करना अनिवार्य होगा। परीक्षा अपने साथ हैंड से परीक्षार्थी जो हैं वो अपने साथ सैनिटाइजर की बोतल छोटी सी रखेंगे अपने पास। अभिभावक अपने बच्चों को कोविड संक्रमण से बचाने के लिए उनके द्वारा जितनी भी सावधानियां हैं सभी के बारे में जानकारी देंगे और सुनिश्चित करेंगे कि बच्चे बीमार ना हों। यदि हो सके तो परीक्षार्थी अपना पानी स्वयं का लेके आएंगे और कोई भी नकल संबंधित पूरी जान सामग्री कोई भी लेके नहीं आएंगे, चाहे वो कैलकुलेटर हो या फिर और कोई भी सामान हो। परीक्षा प्रारंभ होने के 10 मिनट पहले यानी 8:20 पर छात्रों को उत्तर पुस्तिका और 5 मिनट पहले आपको 8:25 पर प्रश्न पत्र दे दिए जाएंगे। समस्त श्रेणी के दिव्यांग विद्यार्थियों को 20 मिनट प्रति घंटे के हिसाब से अतिरिक्त समय एवं लेखक की सुविधा प्रदान की जाएगी। इस संबंध में मंडल मंडल द्वारा जारी विज्ञप्ति दिनांक 8 फरवरी को सुलभ संदर्भ हेतु संलग्न है। फिर हम आपको दिखा देते हैं कक्षा 11 का टाइम टेबल। इसमें आप देख सकते हैं इस, इस, इसमें भी आपका समय साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह ही रहेगा। पहला पेपर आपको मंगल मंगलवार 15 मार्च को है, अंग्रेजी का, वोकेशनल के छात्रों सहित। फिर नेक्स्ट पेपर है आपको बुधवार को 23 मार्च का, जिसमें आपका फिजिक्स रहेगा, अर्थशास्त्र रहेगा, animal husbandry, millets, poultry farming रहेगी, विज्ञान के तत्व, भारतीय कला का इतिहास, ये सभी होंगे आपको 23 मार्च को। 24 मार्च को आपका बायोटेक्नोलॉजी है और भारतीय संगीत है। फिर उसके बाद 25 मार्च को आपका समाजशास्त्र का पेपर है, मनोविज्ञान का है, कृषि का है, होम साइंस का है, ड्राइंग एंड डिजाइनिंग का है, बुक कीपिंग का है, ये सभी आपको 25 मार्च के हैं। फिर 28 मार्च को आपका पेपर केमिस्ट्री है, इतिहास है, व्यवसाय अध्ययन है, ड्राइंग एवं पेंटिंग है, ये सभी पेपर आपके 28 मार्च को हैं। उसके बाद 31 मार्च को आपको उर्दू और मराठी है। 1 अप्रैल को इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस है, बायोलॉजी है। 4 अप्रैल को आपका गणित है। 5 मार्च को आपका राजनीति शास्त्र है। 7 अप्रैल को आपका एन एस क्यू एफ है और शारीरिक शिक्षा है। 8 अप्रैल 2022 को भूगोल, स्टिल लाइफ एंड डिजाइन है, क्रॉप प्रोडक्शन एंड हार्टिकल्चर है। फिर 9 अप्रैल को आपका पेपर संस्कृत का है और लास्ट में आपको 13 अप्रैल को हिंदी का है। यानी शुरुआत होगी इंग्लिश से और लास्ट हो जाएगी आपकी हिंदी में, और 15 मार्च से लेकर 13 अप्रैल तक आपके पेपर होंगे। बाकी जो निर्देश हैं पूरे वही होंगे। आपको पन्ना पंद्रह मिनट कम से कम पहले पहुंचना है, नहीं आठ पंद्रह के पहले पहले पहुंचना है। मास्क पूरा लगा के रखना है, सैनिटाइजर की बोतल अपने रखना है और पानी की बोतल यदि हो सके तो अपने पास ज़रूर रखें और कोई भी नकल की सामग्री लेके नहीं आना है। ये सभी जानकारी रख लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और तैयारी ज़रूर करें अपनी, अच्छे से करें। बहुत बहुत धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।